Vivian Dsena के सामने दिग्विजय ने जो है रिक्वेस्ट की, पर एटीट्यूड के साथ है। अब इस घर में सबसे ज़्यादा एटीट्यूड जो है वो विवियन डीसेना का माना जाता है। उसके सामने अगर कोई एटीट्यूड दिखाएगा तो एटीट्यूड वाला बंदा जो है उस एटीट्यूड को बहुत ही बाखूबी से जो है वो समझ जाएगा। अब दिग्विजय जो है वो Time God है और Time God जब तक वो रहेंगे विवियन डीसेना जो है काम नहीं करने वाले हैं घर का। ये बात जो है विवियन ने दिग्विजय को और अविनाश ने और बग्गा ने भी बोल दी, जिसके कारण इस बंदे ने जो है इन लोगों का खाना ही रोक दिया। पर ऐसा नहीं है कि ये खाना खा नहीं सकते हैं, अपना बनाएंगे अपना खाएंगे। तो वही चीज़ जो है विवियन भी कर रही हैं कि ठीक है हम अपना खाना बना लेंगे। पर अभी दिग्विजय जो है वो उंगली करने के लिए फिर पहुंच गया विवियन के पास और उसने बोलना शुरू कर दिया कि आप खाना बना रही हैं, ठीक है आप बनाइए, पर खाने के जो बर्तन रहेंगे वो भी आप धोएंगे। तो विवियन ने बोला है वो देखेंगे, और वैसे भी वो हम नहीं धोएंगे, हम तीनों नहीं धोएंगे, हम तीनों की ड्यूटी जो है वो बर्तन धोने की नहीं है। तो दिग्विजय का कहना ये है कि फिर आपकी खाना बनाने की भी ड्यूटी नहीं है। विवियन का कहना ये है कि हाँ हमारी खाना बने, बनाने की ड्यूटी नहीं है, पर हमें जो है खाना खुद से खाना है ना तो खाना बनाना ही पड़ेगा। जिसकी ड्यूटी है बर्तन धोने की वो ही ड्यूटी करेगा। आखिरकार ये सब चीज़ें किसने बोली? तुमने बोली ना, तुम Time God हो, तुमने बोला कि तुम एक्स्ट्रा खाना बनाओ, तो हम अपने लिए खाना बना रहे हैं, पर बर्तन क्यों हम अपना धोएंगे? बर्तन जो है वो दूसरे लोग ही धोएंगे। तो जहाँ पर विवियन जो है वो अपनी ही बातों पे अटके हुए हैं और विवियन ने ये बात बोल दी कि जब मैं Time God था तब उस वक्त तो क्या था, तो बोला कि इतने स्लो नहीं, एक सेकंड हो चुका है, तो इतने स्लो भाई मैं ही बोलता हूँ, सुनना सुनो, नहीं सुनना मत सुनो। जब मैं Time God था तब तुमने बोला मैं काम नहीं करूँगा, फिर ज़ीरो ग्राउंड पे आके मैंने तुमसे बात की और मैंने तभी भी तुमसे ये बात पूछी, तब सेकंड टाइम भी तुमने काम करने से इनकार कर दिया। तो Time God ही जो करेगा वो Time God ही करेगा ना, तो जब तक तू रहेगा Time God, मैं जो हूँ कोई काम नहीं करने वाला हूँ। तो दिग्विजय ने भी काफ़ी एटीट्यूड से बहुत सारी चीज़ें बोली विवियन को, जो कि विवियन जो है मानने के लिए तैयार नहीं है। जब पावर आती है ना हाथ में, तब दूसरों के सामने जो है बहुत प्यार से बात करनी पड़ती है। विवियन ने भी ये चीज़ की थी, इवन रज्जो दलाल ने भी ये चीज़ की थी घर को चलाने के लिए। अब आखिरकार किसकी उंगलियों पे अब नाच रहा है दिग्विजय, वो तो दिखाई दे ही रहा है। करणवीर अपने दिल की ग्रजेस जब Time God बन के नहीं निकाल पाया, जो कि ऑलमोस्ट Time God बन चुका है, उसको एक्चुअली में अभी किसी तरीके से तो गुस्सा निकालना है ना, पंगा करना है ना, तो वो दिग्विजय को अपनी उंगलियों पे नचा के उसके कंधे पे बंदूक रख के जो है Vivian Dsena को इस तरीके से तंग करने की कोशिश कर रहा है। पर इन लोगों को ये बात नहीं पता कि विवियन अविनाश बग्गा तंग नहीं हो रही हैं, बल्कि तुम लोग तंग हो रहे हो उल्टा, क्योंकि तुम्हारे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तुमको करवाना है काम और हम नहीं कर रहे तो तुम्हें एक बैड Time God ही माना जाएगा कि भाई ये घर अच्छे से नहीं चला पाया है। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाजत, नमस्कार।